सुप्रभाद बच्चों, आउनलाइन क्लास में आपका स्वागत है मैं आपके समक्ष एक निया अध्याय के साथ उपस्थित हुई है हिंदी साहित के बुक में अध्याय संख्या तेन और इस अध्याय का नाम है आज्या का पालन इस कहानी में आपको लाल बहादुर सास्त्री के जीवनी के बारे में बताया गया है लाल बहादुर सास्त्री के बारे में कौन नहीं जानता लाल बहादुर सास्त्री एक सच्चे देश भग थे जिन्होंने भारत के दूसरे परधान मंत्री के रूप में काम किया वे भारत के महत्पुर्ण नेताओं में से एक थे जिन्होंने देश के स्वाधिन्ता के लिए लडाई लड़ी और औरों को भी इस संघर्ष के साथ आने के लिए प्रेवित किया ऐसे थी हमारे लाल बादुन सास्त्री प्रती ध्वनी देश के परती निष्ठा सभी निष्ठाओं से पहले आती है और यह पूर निष्ठा है क्योंकि इसे कोई इस संधर्ष में नहीं माप सकता इस बदले में उसे क्या मिलता है इस कहानी में देश भक्ती, देश के परती प्यार और समान की भावना है देश भक्त अपने देश के परती नी स्वार्थ प्रेम तथा उस पे गर्द करने के लिए जाने जाते है तता जो अपने देश के विकास के लिए कुछ भी करने को तयार रहते हैं ऐसे थे हमारे लाल बहादुर सास्त्री यह आका स्वानी है अब आप पर्धान मंत्री स्री लाल बहादुर सास्त्री का देश के नाम संदेश सुनें लाल बहादुर देश के नाम एक संदेश दियें रेडियो पर सधा हुआ स्वर उभरता है मेरे प्यारे देश वासियो आज सत्रू ने हमें ललकारा है अहिंसा और सांती की हमारी नीती को उसने कायरता समझा है सत्रू ने सांती से प्रेम से रहने वाले लोगों को क्या समझा है उसकी कायरता कस्मीर में उसने घुस पैट्टियों भेज दियें और सीमा पर भारी हत्यारों से हमला कर दिया है हमारे वीर सैनिकों ने उनका मुह तोर जवाब दिया है उन्होंने सत्रू की इट से इट बजा दिया हमारे बमवर्षक बिमानों ने सत्रू के सभी महत्पून सैनिक हवाई अड़े तहस नहस कर दिया सत्रू अम्रत सर में सुभा की चाय पीने और दिल्ली के किले में रात्री भोज के सपने देख रहा था हमने अपने सैनिकों को लहौर में चहल कदमी का आदेश दिया है वे अब लहौर का दर्वाजा खटखटा रहे हैं हमारे सैनिक ने अपने रक्ष से वलिदानों का जो इत्यास लिखा है उस पर सारे देश को गर्म है दुनिया की कुछ बड़ी सक्तियों को हमारी प्रगती फूटी आँख नहीं सुहाती हमारे सत्रू की पीट पर उनका हाथ है कुछ बड़े सैनिक जैसे कुछ बड़े व्यक्तियों को सत्रू के पीट पर उनका हाथ रहता है जब बड़े लोगों का सत्रू के पीट पर हाथ रहता है तो क्या होता है सत्रू का मन बढ़ जाता है वे हमारे देश को भेजे जाने वाले अनाज को बंद करने की धमकी दे रहे हैं हम किसी धमकी से डर कर अपने देश की एकता और अखंडता को नश्च नहीं होने देंगे मैं अपने देश की एकता और अखंडता को नश्च नहीं होने देंगे मैं अपने देश वासियों से अनुरोध करता हूँ कि आज से वे सखता में एक दिन एक समय ही भोजन करे ताकि देश को अनाच का अभाव का सामना ना करना पड़े मैं अपने देश के किसानों से अनुरोध करता हूँ कि वे धर्ती को अपनी परिश्रम से और अधिक सीचे उनके परिश्रम से हमारी धर्ती इतना अधिक सोना उगलेगी कि कोई हमें आँख दिखाने का साहस भी ना करे किसानों से क्या अनुरोध है लाल बहादर सास्त्री का कि वो अपनी कड़ी मेहनस से धर्ती को इतना सीचे कि उसमें बहुत ज़ादा अनाज पैदावार जिसे कोई दुस्मन आँख दिखाने का साहस भी ना कर सके जय जवान, जय किसान, जय हिंग सितंबर सन 1965 में भारत पाप, युद्र के दौरान परधार मंतरे के ऐसे प्रेरक सब्दों को सुन कर सारे देश में राष्ट प्रेम की भावना उत्पन हो गे सेना को देश की जनता से जो प्यार और सम्मान मिला उससे प्रेरित होकर भारतिय सैनिकों ने सत्रू को धूल चटा दी जैसे सोना आँच में तपकर कुंदन बनता है ठीक वैसे ही भारत पाक युद में लाल बहादुर सास्त्री का वैक्टित उभरा लाल बहादुर सास्त्री का जन दो अक्टूबर सन उनिस सो चार इस्वी में वारा नसी की मुगल सराई नाम इस्थान पर एक अत्यन साधारन कायस्त परिवार में हुआ था देड़ वर्स की अवस्था में पिताक का स्वर्गवास होने पर इनका लालन पालन नाना के घर पर हुआ लाल बहादुर सास्त्री का जीवन गरीबी में ही बीता था किन्टू गरीबी उनकी आत्मा को कुचल नहीं पाई अपितू इससे उनका आत्म बल बढ़ा और आत्म निर्भर होने की प्रेणा मिली सास्त्री जी ने सुबाव लंबन का पाट बच्पन से ही पढ़ लिया था वे अपने कपड़े स्वयद होते तथा अपने जूतों की मरमत भी वे स्वय करते थे वे अपने घर से आठ मील दूर अध्यन हे तो विद्याले जा देटे कभी कभी पैसे पास ना होने पर विद्याले के लिए नदी में तैल कर जाते थे पढ़ने लिखने में वे खूब प्रिश्णम करते थे उनके वेवार से उनके सीच्छ बहुत प्रशन थे उनके जीवन की अनेक ऐसी घटनाई है जो उनके व्यक्तित की गरीमा को व्यक्त करती है उनमे से कुछ प्रसंगों का उलेक करना अनुचित नहीं होगा पर्थम घटना उस समय की है जब वे उत्तर परदेश के गरी यातायात मंत्री थे एक दिन घर लोड़ते पर उन्होंने देखा कि घर की पीछली दिवार तोड़ कर कूलर लगाया जा रहा है घर के बच्चे इसलिए आनन्दित थे कि वे उन्हें ग्रिस्व की तप्ती लू से जुलसना नहीं पड़ेगा किन्टु सास्त्री जी ने दिर्टा से कह दिया कि उन्हें कुलर की अविशक्ता नहीं वे कहते थे कि मंत्रियों का जीवन साद्गी और त्याग युक्त होना चाहिए Students, आज का Homework है इस कहानी को अच्छी तरीके से पढ़े एवं सब्दार लिखने का अभ्यास करें Thank you